हरियाना के अंबाला जिले में कुरोना वाइरस एक बार फिर से तेजी पकड़ने लगा है दिन प्रति दिन नए कुरोना पॉजिटिव मरीजों के मिलने के साथ एक्टिव केसों की भी संख्या बढ़ती जा रही है तो वही स्वास्य विभाग के अनुसार अंबाला में सुप्रवार को साथ नए कुरोना पॉजिटिव केस मिले अब अंबाला में एक्टिव केसों की संख्या सरसर तक पहुच गई है आपको बता दे कि स्वास्य विभाग ने जिन साथ मरीजों को कुरोना पॉजिटिव होने की पुष्टी की है उनमें से चार मरीज अंबाला कैंट के रहने वाले हैं तो वहीं इसके अलावा दो मरीज अंबाला सिटी और एक मरीज मुलाना से है गुरुवार को आए 26 ने कुरोना संक्रमितों में से 7 मरीज अंबाला कैंट से ही थे तो वहीं स्वास्य विभाग की रिपोर्ट के अनुसार सुकृवार को 8 मरीजों को डिस्चार्ज किया गया कुरोना के बड़ते प्रकोप ने स्वास विभाग के सामने पुना कड़ी चिनोती खड़ी कर दी है लेकिन विभाग ने अभी से खत्रे को भापते हुए तयारियां सुरू कर दी है तो वहीं सिविर अस्पिताल अंबाला कैंट के आई पीडी के थर्ड फ्रोर पर आईसोलेशन के 20 वर्ड तयार किये गये है जिन में 40 कुरोना पॉजिटिव मरीजों को दाखिल किया जा सकता है विरी रूपोर्ट आई पीएन